नमस्कार, मैं हूं नीलू। और क्या ईरान एटम बम बना चुका है? क्या इसका परीक्षण ईरान करने वाला है? और किस तरह से अगर ये एटम बम तैयार हो जाता है तो क्या इसके परिणाम आगे दूरगामी देखने को मिल सकते हैं? बातचीत करने के लिए मयंक मेरे साथ जुड़ गए हैं। मयंक, कहा जा रहा है कि ईरान ने एटम बम बना लिया है, इस तरह की खबरें आ रही हैं और बहुत जल्द इसका परीक्षण करने वाला है। अब ऐसे में सवाल उठता है कि अगर ऐसा हो जाता है तो फिर इसके क्या परिणाम होंगे?
देखिए, ये अ, ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेके ये बहुत बड़ी खबर है जिसका जिक्र आप कर रही हैं। देखिए, आईएईए जो अ, इंटरनेशनल एजेंसी है, इसने एक रिपोर्ट यूनाइटेड नेशंस को सौंपी है और साथ ही अ, मोसाद और सीआईए की तरफ से भी इस तरह की जानकारियां मिल रही हैं। इस आई आईएईए की रिपोर्ट में ये बताया गया है कि ईरान के पास करीब एक सौ चौंसठ केजी एनरिच्ड यूरेनियम है। देखिए, एनरिच्ड यूरेनियम जो होता है इसका उपयोग अ, परमाणु बम बनाने में होता है। अब बताया जा रहा है कि ईरान के पास पिछले कुछ महीनों में जो है ईरान ने अपने अ, न्यूक्लियर प्रोग्राम को तेजी से आगे बढ़ाया है और करीब एक सौ चौंसठ केजी यूरेनियम जो है, जो कि एनरिच्ड फॉर्म में है, ये अब ईरान के पास है। अच्छा नीलू, मैं यहाँ ये बता दूं आपको कि एक्सपर्ट्स जैसा कहते हैं कि अ, एक न्यूक्लियर बम बनाने के लिए करीब 40 केजी जो है एनरिच्ड यूरेनियम चाहिए होता है।
तो उससे तो बहुत ज्यादा है।
तो आप देखिए, ये करीब अ, इससे अगर, अगर ये इन आंकड़ों को सही माना जाए तो करीब 4 न्यूक्लियर बम जो है वो ईरान अ, फौरन तैयार कर सकता है।
हम्म। हम्म।
ऐसा अंदेशा जताया जा रहा है कि ईरान जो है वो इस साल के अंत तक खुद को न्यूक्लियर स्टेट घोषित कर सकता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
और ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि ईरान जो है किसी तरह का बड़ा हमला इसराइल पे करे, उसके पहले खुद एक न्यूक्लियर परीक्षण कर ले।
हम्म। हम्म।
देखिए, देखिए अगर ईरान अगर न्यूक्लियर टेस्ट करता है तो उसके बाद, हाँ, उसके बाद ये एक दबाव रहेगा और ये इस पूरे इलाके में एक बहुत बड़ा गेम चेंजर होगा।
हम्म। एक दबाव रहेगा। हम्म। हम्म।
देखिए, अभी तक जो हमले हो रहे हैं वो मिसाइल से हो रहे हैं, रॉकेट्स फायर हो रहे हैं, है ना, एयर स्ट्राइक्स हो रही हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
यहाँ का इस लेवल का जो वॉर है ये एक अलग अ, इसका स्तर होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर एक बार ईरान न्यूक्लियर अ, परीक्षण, एटम अ, परीक्षण कर लेता है, उसके बाद जो है वो इस इलाके का पूरा समीकरण जो है वो पूरी तेजी से बदल जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो फिलहाल आईएईए की तरफ से जो रिपोर्ट दी गई है, इसमें जो ईरान के अ, यूरेनियम को लेके जो रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, ये अ, मोसाद की तरफ से भी ये जानकारियां आई हैं इस तरह से कि एक तुर्गोजाबाद इलाका है और एक वर्मन इलाका है, ये दो बेसिस हैं जहां पे ईरान ने अपना जो ये न्यूक्लियर प्रोग्राम है और खासकर यूरेनियम को परिष्कृत करने से जुड़ा जो प्रोग्राम है इसको जो है वो तेजी से आगे बढ़ा रहा है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखिए, अगर ये बात सही है, ईरान अगर न्यूक्लियर खुद को घोषित करता है, राष्ट्रीय न्यूक्लियर परीक्षण करता है, तो ये एक बड़ा गेम चेंजर होगा।
हम्म। हम्म।
अच्छा, दूसरी तरफ एक बड़ी बात ये भी है कि अ, देखिए, ईरान के पास एक तरफ तो कंसर्न अमेरिका और इसराइल के लिए ये है कि अ, न्यूक्लियर बॉम्ब को लेके जो खबरें आ रही हैं, उसके परमाणु बॉम्ब को लेके जो खबर, खबर आ रही है वो तो है ही, साथ में दूसरी तरफ देखिए ईरान के पास जो है वो बैलिस्टिक मिसाइल्स भी जो हैं वो अ, ठीक-ठाक अ, स्तर की हैं।
हम्म। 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 हम्म।
म-, म-, माना जाता है कि करीब अ, 2000 किलोमीटर की रेंज की मिसाइल चाहिए ईरान को अगर वो तेल अवीव को निशाना बनाना चाहता है तो।
हम्म हम्म हम्म।
तो इस तरह की मिसाइल्स जो हमने अभी पिछले एक वीडियो में जिक्र किया था कि खुर्रम शहर जो मिसाइल है उसकी रेंज करीब 2000 किलोमीटर है।
बिल्कुल। हम्म। और वहां तक
तो देखिए क्या है कि ये जो मिसाइल्स हैं ये अब ईरान की, ईरान को अगर कभी ऐसा ज़रूरत पड़ती है मिसाइल की तो ऑलरेडी ये बताया जा रहा है कि रूस की तरफ से, चीन की तरफ से और नॉर्थ कोरिया की तरफ से ईरान को जो है वो बैलिस्टिक मिसाइल्स ऑलरेडी सप्लाई की जा चुकी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो देखिए एक पूरे इलाके में एक बड़ा जो है एटम युद्ध की तरफ जो है कई बार ऐसा लगता है कि मामला आगे बढ़ सकता है।
बढ़ता दिख रहा है। हम्म।
और देखिए अमेरिका ने भी इसको काउंटर करने के लिए अपनी स्ट्रैटेजी बना रखी है कि अगर कभी ऐसी संभावना बनती है कि कोई बड़ा वॉर छिड़ता है और उसमें कहीं ऐसी संभावना बन रही है कि कोई न्यूक्लियर अटैक हो सकता है, तो इसके लिए बताया जाता है कि अमेरिका का जो डिएगो गार्सिया बेस है, जहाँ पे इनकी मिलिट्री और स्ट्रैटेजिक बेस है, यहाँ से जो है अमेरिका के बी टू बॉम्बर्स यहाँ पे बड़ी संख्या में है।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
और ऐसा कहा जाता है कि अमेरिका ने ईरान को काउंटर करने के लिए अपने बी टू बॉम्बर्स तैयार रखे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ये प्लेन्स जो होते हैं ये काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल कर लेते हैं और ये न्यूक्लियर अटैक इनके बॉम्ब्स अटैक करने में भी मतलब ये सक्षम होते हैं।
हम्म। सक्षम है। हम्म।
तो देखिए एक प्रकार से ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम उसको रोकने के लिए अमेरिका की कोशिश है।
लेकिन एक एक, एक बात मयंक और है, चूंकि अब देखिए ये सारी चीजें हो रही हैं, परमाणु बम का कहा जा रहा है कि अगर सफल परीक्षण हो जाता है तो स्थिति खराब हो सकती है, खासतौर पर उस पूरे इलाके में, ईरान और उसके आसपास के क्षेत्रों में। लेकिन ऐसे में इसराइल की तरफ से क्या कदम उठाए जा रहे हैं?
हाँ, क्या किया? हाँ, देखिए ये जो आप कह रही हैं नेतन्याहू ने ऐसा बताया जाता है कि इसराइल के पीएम ने जो है नेतन्याहू ने एक बड़ी बैठक बुलाई थी, जिस बैठक में इस बारे में चर्चा की गई कि अगर आगे ये युद्ध की स्थिति बनती है और अगर हालात ख़राब होते हैं और अगर किसी तरह का कोई न्यूक्लियर अटैक होता है या किसी तरह का बड़ा केमिकल अटैक होता है, दोनों को लेके इसराइल में काफ़ी वो है, तो उस समय हालात से कैसे निपटना है।
हम्म। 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 हम्म।
तो बताया जाता है कि नेतन्याहू ने अपने मंत्रियों के साथ और एक्सपर्ट्स के साथ एक बड़ी बैठक की है कि अगर कभी न्यूक्लियर स्ट्राइक हो जाए या कोई केमिकल स्ट्राइक होती है इसराइल के ऊपर तो क्या किया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसको लेके जो है बताया जाता है कि बड़ी रणनीति इसराइल की तरफ से तैयार की गई है। अच्छा, इसके अलावा एक बात और ये आ रही है कि जो खामेनेई है, ईरान के सुप्रीम लीडर जो हैं, इन्होंने भी अपने आर्मी के बड़े कमांडर्स के साथ एक बैठक की है और उसमें भी ईरान की परमाणु नीति को लेकर बड़े विस्तार से चर्चा की गई।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो देखिए कुल मिला के जो है चाहे ईरान हो चाहे इसराइल हो, दोनों इस न्यूक्लियर एस्पेक्ट को लेके दोनों बड़े गंभीर हैं और आगे इसका क्या रुख होगा ये इस पे नज़र रखना होगा।
हम्म। हम्म।
अब देखिए एक बात और है कि जो मोहम्मद नईनी है, ये जो प्रवक्ता है, हमने इनका पहले भी जिक्र किया था, जो ईरान की सेना है आईआरजीसी, इसके जो प्रवक्ता है, उन्होंने हाल में एक बयान दिया था कि भाई भले ईरान को हमला करने में देर हो रही है लेकिन हमला जब भी होगा बेहद सटीक होगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो देखिए ये जो कुछ बयान ऐसे हैं जो बेहद चिंता करने वाले हैं कि जब ईरान अगर कहता है कि पहले की शांति, बिल्कुल तूफान से पहले की शांति टाइप है।
हम्म। यानी कि तूफान से पहले की शांति दिखाना। हम्म।
और उसी तरह देखिए कि ईरान की जो सेना के अध्यक्ष हैं मोहम्मद बाघेरी, इन्होंने भी, इनका भी हाल में एक बयान आया है कि भाई ईरान जो है वो हनिया की मौत का बदला तो ज़रूर लेकर रहेगा।
हम्म। हम्म।
तो देखिए, ये पिछले कुछ समय में जिस तरह की बयानबाजी हो रही है, ये ये बता रही है कि भले हो सकता है कि अभी ईरान और इसराइल का सीधा युद्ध ना हो, लेकिन आने वाले समय में ये जो आप कह रही हैं कि ये तूफान के पहले की शांति है, तो हो सकता है वाकई आने वाले दिनों में अगर ईरान इसराइल पे हमला करता है तो ये एक बहुत बड़ा वॉरफेयर का रूप रह सकता है, बड़ा स्वरूप हो सकता है।
बिल्कुल इसका बड़ा स्वरूप देखने को मिल सकता है।
तो हम्म।
तो बिल्कुल, और आ, आप आप समझ सकते हैं कि अगर परमाणु परीक्षण हो जाता है तो इसके बारे में भी चाहे इसराइल हो या फिर ईरान हो या फिर आ, यूरोपियन कंट्रीज हो या फिर अमेरिका हो, सबके निगाहें इस ओर लगी हुई है। लेकिन ताज़ा अपडेट भी आपको देते चले कि इस वक्त गजा में इसराइल ने युद्ध विराम कर रखा है। तीन दिनों का युद्ध विराम है क्योंकि वहां पर पोलियो का अभियान चलाया जा रहा है। अब देखना होगा कि जो युद्ध विराम है तीन दिनों के लिए वो उसी तरह से रहता है या फिर बीच में कहीं से हमले हो सकते हैं, क्योंकि इस चीज की तस्दीक बिल्कुल नहीं की जा सकती है कि तीन दिनों के युद्ध विराम में क्या बिल्कुल वहां पर शांति रहेगी और क्या ये सीज फायर की तरफ आगे बढ़ा है। कई सारे सवाल और भी हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर हमें लिखकर बताएं और हमारे साथ आप लगातार जुड़े रहिए।